उर्फी जाबेद ने शक्तिमान यानि मुकेस खरना को बोला ये पागल है इसे जेल भिजवा देना चाहिए अब उर्फी जाबेद का ऐसा बड़ बोला अंदाज लोगों को बिलकोल भी पसंद नहीं आ रहा है अब आप सोच रहे होंगे कि उर्फी जाबेद ने शक्तिबान बने मुकेस खरना को पागल क्यों कह दिया और वो उन्हें जेल क्यों भिजवाना चाहती है दरसल यह बात तो आप सभी जानते हैं कि जब से साउथ स्टार प्रभास की फिल्म आदी पुरुष आई है तब से अपने डायलोक्स को ले करके विवादों में बनी हुई है फिल्म में जो डायलोक्स और कॉस्ट्यूम्स दिखाए गए हैं उनके चलते इस फिल्म की हर कोई अलोचना कर रहा है ऐसे में मुकेस खना ने भी हाली में फिल्म आदी पुरुष पर अपना रियक्शन दिया था और उन्होंने कहा कि आगर किस ने अधिकार दिया है धर्म गरंथों को इस तरस से अपमानीत करना मुकेस खन्ना ने यह भी कह दिया कि आदे पुरुष की पूरी टीम को ही जला देना चाहिए बस उनके इस बयान को लेकर ये और फिजाबेद ने मुकेस खन्ना पर बुरी तरस से भड़कुछी है उर्फिजाबेद ने बीते गुरुवार को एक ट्विच में कहा कि ये आदमी पूरा पागल है उसके साथ ही उर्फिजाबेद ने ये भी कहा कि मैं मानती होगी मुवी थोड़ी बहुत बुरी है बट प्लीज किसी को जलाना सही नहीं है इतना ही नहीं उर्फिजाबेद ने आगे लिखा कि हिंसा को उकसानी के लिए इस इंसान को सलाखों के पीछे डाल देना चाहिए वही मुकेस खना को लेकर केगल सरके च्विच की वज़े से उर्फिजाबेद एक बरफिर से सुर्खियों में आ गई है अब आपको बता दे कि मुकेस खना निर्स से पहले फिल्म आदी पुरुष के किरदारों के कॉस्ट्यूम्स और आगों का रोल अदा कर रहे है प्रभाज की मूचों पर भी अपत्ती ज़टाई थी वही एक तरफ जहां ओर्फिजाबेद अपनी रिबलिंक्स ड्रसस के चलती चर्चा में बनी रहती है वही दूसरी ओर शक्तिमान का रोल अदा कर चुके अक्टर मुकेस खना भी अकसर अपने बयानों को लेकर सुर्खियों में बने रहते हैं वही अब आपको बता दें कि ओर्फिजाबेद एक ऐसा नाम है जिसे शायदी कोई नहीं जाता होगा अक्टर सुर्फिजाबेद अपने बेबाक अंदाज के लिए लोगों के बीच खासा पॉपलर है वही उनके बोल्ड अंदाज तो लोगों को बेहोश और घायन कर ही देते हैं आपको अमरे एक खबर कैसा लगए इस पर आपका क्या विचार है हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर अपना विचार जरूर साचा करें धन्यवान